BA Programme history subject है और सेमेस्टर वन की हिस्ट्री में आपको करा रहा हूँ। यूनिट है हमारी सातवीं, संगम युग के बारे में हम पढ़ेंगे। इससे पहले के सारे चैप्टर आपको कराए हुए हैं, लिंक मैं आपको प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, आप वहाँ पे जाके देख लीजिए। और इसका ये Part 2 है। पार्ट वन में कल की वीडियो में हमने संगम युग के बारे में पूरा बेसिक समझा था। पंद्रह मिनट की वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट संगम युग के बारे में इंट्रोडक्शन पूरा बता दिया था। आज हम इसमें टॉपिक में करने वाले हैं, टॉपिक में आपको बता देता हूँ कि संगम युग में राज व्यवस्था किस प्रकार की थी, यानी शासन व्यवस्था किस प्रकार की थी, सैन्य व्यवस्था किस प्रकार की थी, अर्थव्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे, वहाँ पे व्यापार, उद्योग, कृषि के बारे में, ये सारे टॉपिक आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। ये वीडियो जो हमारे है ये SOL के student, NCWEB, DU regular and IGNOU, आप कहीं से भी हो, संगम युग आपके सिलेबस में होता है और आपको ये पढ़ना कंपलसरी है, ठीक है। तो आपको ये बहुत अच्छे तरीके से ध्यान से देखना है और समझना है इसे टॉपिक को। तो शुरू करते हैं अपने टॉपिक को और सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं, आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम ग्रुप में आपको सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो होती है वहाँ पे दे दी जाएगी और पीडीएफ वगैरह अगर अवेलेबल हो पाती है हमारे पास तो हम कुछ पीडीएफ भी आपको वहाँ पे अवेलेबल कराने का पूरा प्रयास करेंगे। कोई डाउट हो, कोई समस्या हो, कोई क्वेश्चन हो दिमाग में, तो आप एकलव्य स्टडी पॉइंट, ये मेरा इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है, यूज़र आईडी है, आप इससे सर्च करके आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं मुझे, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई देने का पूरा प्रयास करूँगा। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए एकलव्य स्नातक वन आपको सर्च करना है, ठीक है। चलिए टॉपिक देखते हैं। सबसे पहले संगम युग में राजव्यवस्था, यानी वहाँ पे शासन कैसा था। तो आपको पता है कि जब भी हम प्राचीन युग की बात करते हैं तो हर जगह राजतंत्र ही मिलता है, तो यहाँ पे शासन जो था राजा का ही था, लेकिन फिर भी कुछ विशेष बातें क्या थी इस शासन की, इसको हमें समझना है। तो देखिए संगम युग की राजव्यवस्था को देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको मैंने मैप में बताया था तीन प्रकार का शासन, एक चोल शासक, एक पांड्य शासक शासक और एक चेर शासक। आपको पार्ट वन वाली वीडियो में मैप में दिखाया था। तो देखिए जो चोल शासक थे इनके इनका कौन से क्षेत्र पे नियंत्रण था? इनका सिंचित और उर्वर कावेरी घाटी पे नियंत्रण था, यानी जहाँ पे सिंचाई का पूरा व्यवस्था हो, उर्वर वहाँ पे भूमि हो, वहाँ पे इनका नियंत्रण था। और जो पशुचारी और तटवर्ती इलाके जो थे यहाँ पे पांडे जो शासक थे इनका नियंत्रण होता था। और जो चेर शासक थे इनका पश्चिम में पहाड़ी क्षेत्र में नियंत्रण था। तो इस तरीके से पूरा इनका नियंत्रण था यहाँ पे। चोल जो शासक थे इनकी जो राजधानी थी वो थी यूरैयूर, यूरैयूर, ठीक है। ये थोड़े तमिल शब्द होते हैं, आ, साउथ के भाषा के वर्ड होते हैं, तो ये आपको नाम थोड़े अजीब लगेंगे पर आपको याद रखना है। जो पांड्य शासक थे इनकी राजधानी थी मदुरई, ठीक है। मदुरई आपको पता है कि ये बहुत ज़्यादा फेमस है मंदिरों के लिए, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मंदिर आपको मिलेंगे। और चेर राजधानी जो थी चेर की वो थी वंजी, जिसको कुरूर भी कहा जाता है, ठीक है, कुरूर।
तो ये आपको ये याद रखने हैं। अब चलते हैं थोड़ा सा इनके बारे में समझते हैं। सबसे पहले देखिए शासक की बात कर लेते हैं, यानी कि वहाँ पे शासक कौन था? राजा वहाँ का जो होता था वो शासक होता था। जो राजा होता था उसी का शासन था, उसको वेंतन शब्द इस्तेमाल किया जाता था। अब ये वेंतन भी उधर साउथ की भाषा का ही हो सकता है, ठीक है, आप इसको वेतन मत समझना, राजा को वेंतन कहा जाता था। राजा का शासन पर पूरा नियंत्रण होता था, पूरा शासन राजा के द्वारा नियंत्रित था, राजा जैसा चाहे वैसे अपने शासन को चला सकता था। समाज का प्रधान के रूप में राजा को ही माना जाता था, मेन मुख्य व्यक्ति। और इंद्रोत्सव, नृत्य प्रदर्शन वहाँ पे जो होते थे उसका उद्घाटन जो होता था वो भी राजा के द्वारा ही किया जाता था। जो भी सामाजिक महत्व की जो गतिविधि होती थी उसकी अगुवाई भी राजा ही करता था, ठीक है। जब राजा का राज्याभिषेक किया जाता था उस समय में वो बहुत सारी उपाधियां भी धारण कर, करता था। ये आपने जब अब जब आप नॉर्थ यानी कि उत्तर भारत के जब आप चाहे मौर्य वंश पढ़ो, गुप्त काल पढ़ो या फिर वहाँ पे, तो भी आप देखोगे कि शासक जो होते थे वो अपने अपने समय में अलग अलग उपाधियां धारण करते थे, ठीक है। ऐसा ही यहाँ पे भी था कि जब ये अपना राज्याभिषेक करवाते थे ये शासक, उस समय में ये भी कई सारे टाइटल जो होते थे वो धारण करते थे, यानी कई सारे इन उपाधियां इनके नाम के आगे लगाई जाती थी। और राजा जो था उसको देवताओं के समकक्ष माना जाता था, यानी देवताओं के समान ही माना जाता था। राजा का जो पद था वो वंशानुगत होता था, यानी राजा जो पिता है उसके बाद में उसका पुत्र जो है वो राजा बनेगा, उसके बाद में उसका पुत्र जो है वो राजा बनेगा, इस तरीके से वंशानुगत होता था। राज्य में शांति व्यवस्था बनाए रखने का दायित्व भी राजा का ही होता था और राज की सारी समस्या उनको देखनी है, बाहर से कोई आक्रमण ना हो जाए उससे रक्षा भी राजा को ही करनी थी। राजा अपनी प्रजा के कल्याण और उनकी देखरेख के लिए कार्य करता था, ठीक है। बहुत ज़्यादा मतलब हार्डवर्क आप कह सकते हो, या फिर प्रजा की भलाई के लिए राजा को कठोर परिश्रम करना पड़ता था। राजा को सलाह देने के लिए परामर्श समिति भी होती थी, कई सारे लोग होते थे जो राजा को सलाह देते थे, परामर्श देते थे, ठीक है। और ये जो सलाहकार होते थे इनके लिए एक पद होता था, पोस्ट आप कह सकते हो, एक पोस्ट होती थी जिसको सुर्रम कहा जाता था। ये सुर्रम कौन होते हैं? अगर आपसे कोई पूछे सुर्रम कौन है तो ये आप बताओगे कि राजा को परामर्श देने के लिए जो अधिकारी या फिर जो पोस्ट पे नियुक्त होते थे वो सुर्रम कहलाते थे। तो राजा, अब यहाँ पे क्या कंपलसरी है राजा कि इनकी बात माने ही माने? नहीं, कंपलसरी नहीं है। अगर ये राजा को कोई सलाह देते हैं और इनको राजा को लगता है कि भाई नहीं इनकी सलाह सही नहीं है, तो राजा उसके लिए बाध्य नहीं है। राजा क्योंकि शासक शासक ही है भाई, वो थोड़ी बाध्य हो सकता है इनकी सलाह के लिए। बाकी फिर भी रखे जाते थे ये ताकि उनको अच्छी सलाह मिल सके। अब बात कर लेते हैं वहाँ पे शासन, शासक आपने देख लिया, अब शासन कैसे होता था, प्रशासन की व्यवस्था क्या थी। तो राजा की सहायता के लिए परिषद होती थी और दो प्रकार की परिषद होती थी। एक है एम्पेरिकुल्लू, ये थोड़े तमिल वर्ड वगैरह मिलेंगे आपको तो थोड़ा नाम याद रखना, एम्पेरिकुल्लू और एम्पारेयम।
एम्पायर कुल्लू जो होते थे इसमें पांच सदस्य की परिषद थी, पांच सदस्य की, और एम्पायरम जो थी महासभा जो होती थी इसमें आठ सदस्य होते थे और ये सब प्रशासन में मदद करने के लिए होते थे। ये राज्य के प्रशासकीय तंत्र के रूप में काम करते थे, ठीक है, राजा की सहायता भी करते थे। इनका मुख्य जो कार्य था वो था राजा को सलाह देना, यानी कि राजा को परामर्श देना। और शासन क्षेत्र में स्थानीय सभाओं का भी महत्व होता था बहुत ज़्यादा, क्योंकि स्थानीय सभा जो होती थी वो लोकल लेवल पे वहाँ पे सारी व्यवस्थाओं को देखती थी। जैसे कि मान लो एक बड़ा क्षेत्र है, मेन जो हो गया वो तो राजा हो गया, लेकिन राजा अब हर जगह हर गली का थोड़ी ध्यान रखा रखेगा, तो राजा ने वहाँ पे कुछ और नियुक्त कर रखे थे स्थानीय सभाएं टाइप की, वो वहाँ की समस्या को सॉल्व करती थी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सैनिक व्यवस्था की। तो देखिए कोई भी शासक होगा, कोई भी राज्य होगा तो उसको सैनिक व्यवस्था की बहुत ज़रूरत पड़ती है। कहीं कोई बाहर से आक्रमण ना हो जाए, कोई समस्या आ जाए, तो ऐसे में सैनिक व्यवस्था वहाँ पे दुरुस्त होनी चाहिए। तो यहाँ पे सैन्य व्यवस्था दुरुस्त की जाती थी। तो देखिए शासक, राजवंश और सरदार ये क्या करते थे, बड़ी बड़ी सेनाएं रखते थे और परमानेंट सेना रखते थे। सेना ना केवल युद्ध के लिए बल्कि अपने राज्य क्षेत्र को बढ़ाने के लिए भी रखी जाती थी, क्योंकि मान लो कई बार राजा क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह पे आक्रमण करके वहां पे भी अब अपना राज्य स्थापित करते थे, तो सेना की मदद से ही तो ये सब हो पाता था। हर व्यक्ति को युद्ध के लिए प्रशिक्ष अपने आप, हर व्यक्ति क्या करता था, अपने आप को युद्ध के लिए प्रशिक्षित करता था, यानी ट्रेनिंग लेता था। क्यों? क्योंकि भाई कब जरूरत पड़ जाए राज्य को उसकी, इसलिए वो तैयार रहता था कि सेना में भर्ती हो जाए और राज्य की सहायता के करने के लिए वो ट्रेनिंग पूरी लेता था। अब बात करते हैं राजा के पास किस प्रकार की सेना होती थी। तो कहा जाता है कि राजा के पास सभी चार प्रकार की सेना होती थी, जैसे रथ सैनिक हो गए रथों के द्वारा, गज सैनिक हाथियों के द्वारा, अश्व सैनिक घोड़ों के द्वारा, पैदल सैनिक जो पैदल चलते हैं, ठीक है, ये सैनिक थे। और ये भी कहा जाता है कि इनके पास नौसेना भी है, क्योंकि जो तमिल साहित्य था उसमें से जिक्र मिला है, इस चीज़ का जिक्र मिला है कि जो समुद्री पत्तन थे, माफ माफ करना यहाँ पे पत्तन इस प्रकार से लिखा जाएगा, टाइपिंग की मिस्टेक है, ठीक है, आ, ये जिक्र मिला है कि जो समुद्री पत्तन थे उसकी रखवाली करने के लिए नौसेना भी होती थी। तो ये भी कहीं पे साक्ष्य मिले हैं, तो ये भी आप याद कर लेना है आपको इसमें। और देखिए आगे संगम ग्रंथों में युद्ध क्षेत्रों में सैनिक छावनी का भी उल्लेख मिलता है। कई जगह पे सैनिक छावनियां थी, सैनिक वहां पे रुकते होंगे, रहते होंगे, ठीक है। तमिल जनता में योद्धा, विशेषकर ऐसे योद्धा जो कि मतलब युद्ध में वीर गति को प्राप्त हो गए हो, यानी लड़ते लड़ते जिनके जिनकी मृत्यु हो गई हो, ऐसे व्यक्तियों के प्रति बहुत उनके मन में सम्मान का भाव होता था। क्योंकि शहीद, जब भी कोई सैनिक शहीद होता है तो हम सभी के मन में उसके प्रति हमेशा उसकी शहादत को हम नमन करते हैं, हम सभी। ऐसे ही वहां पे भी होता था कि सम्मान किया जाता था जो वीर गति को प्राप्त हो जाए, ठीक है।
अब एक है अर्थव्यवस्था वाला टॉपिक। अर्थव्यवस्था वाला टॉपिक जब आप पढ़ोगे तो इसमें कृषि भी आपको पढ़ना है, उद्योग भी पढ़ना है, व्यापार भी पढ़ना है। यानी इनकी अर्थव्यवस्था जो थी कृषि, उद्योग, व्यापार तीनों पर निर्भर थी। तो चलिए सबसे पहले कृषि को पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आगे दूसरे टॉपिक देखते हैं, ठीक है। तो कृषि क्या है, देखिए कृषि जो था राज्य के राजस्व की मुख्य स्रोत था, यानी कि कृषि से बहुत सारा क्या होता था, टैक्स इकट्ठा होता था राज्य के लिए, यानी राज्य को बहुत ज़्यादा टैक्स कहाँ से मिलता था, कृषि से मिलता था। जनता जो थी वो पशुपालन में भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेती थी। संगम काव्य अगर आप देखोगे तो कुछ साक्ष्य उसमें ऐसे मिलते हैं कि दूध का बहुत ज़्यादा जिक्र है, दूध और दूध से बने हुए उत्पाद जैसे कि दही, मक्खन, घी, इन सब का जिक्र मिलता है। तो जाहिर सी बात है कि इन सब का अगर जिक्र मिलता है तो लोग पशुपालन तो करते ही होंगे, और पशुपालन करते हैं तो तभी ये सारे उत्पाद मिलते होंगे उनको। बड़े पैमाने पर उपजाई जाने वाली फसल जैसे कि धान और गन्ना, ये महत्वपूर्ण फसलें हैं जो जो बहुत बड़े लेवल पे उगाई जाती थी, धान और गन्ना, याद रखें इसे। इसके अलावा अन्य फसलों और फलों को भी यहाँ पे उगाया जाता था, जैसे कि चना, सेम, वल्ली, कंद, कटहल, ये हो जाएंगे। फलों में बात करें तो आम हो जाएगा, केला हो जाएगा, नारियल, सुपारी, केसर, मिर्च, हल्दी, इन चीज़ों को भी यहाँ पे उगाया जाता था। कुछ मसाले भी हो जाएंगे, फल भी हो जाएंगे, सब्जियां भी हो जाएंगी, इन सब का उगाया जाता था। लेकिन जो मुख्य बड़े लेवल पे उगाई जाने वाली फसल थी वो थी धान और गन्ना, ये जो सबसे ज़्यादा उगाई जाती थी, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। संगम युग के जो राजा थे इन्होंने कृषि के विकास के लिए कई सारे उपाय किए। एक शासक थे कारिकल, इन्होंने क्या करा, सिंचाई के लिए तालाब खुदवाया था, तालाब खुदवाया था जिससे कि क्या हो सके, वहाँ पे तालाब के द्वारा सिंचाई के लिए पानी मिल सके, ठीक है, लोगों को, किसानों को। तो ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान रखने हैं। और उद्योग की बात करें तो क्या आ, संगम युग के दौरान उद्योग थे? यस, बिल्कुल थे। इनका व्यापार बाहर से भी होता था, जब आप व्यापार वाले पॉइंट पे पढ़ोगे तो देखते हैं। तो संगम युग में उद्योग संबंधी गतिविधि बड़े पैमाने पे जारी थी। आपको बुक आप पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा कि कई कारीगर, लोहार, ताम्रकार जो तांबे से रिलेटेड काम करते हो, स्वर्णकार जो सोने से रिलेटेड काम करते हो, सुनार वगैरह, कुंभकार, मूर्तिकार, चित्रकार, बुनकर, इन सब का उल्लेख मिलता है संगम साहित्य में। तो इसका मतलब क्या था कि उद्योग वगैरह जो थे वो बड़े पैमाने पे थे। पेशा यानी कि जो धंधा होता है, बिजनेस होता है, ठीक है, पेशा अथवा व्यवसाय आमतौर पर आनुवांशिक था, यानी जो पिता का पेशा है, पिता जो काम करता है, मान लो पिता है कुम्हार है, मिट्टी के बर्तन बनाता है, तो वही जो पेशा होगा उसका बेटा भी उसको अपना लेगा, उसका बेटा भी मतलब कुम्हार बन जाएगा और मिट्टी के बर्तन बनाने लगेगा, इस तरीके से। यानी कि ये आनुवांशिक था।
पिता का जो व्यवसाय होता था उसको पुत्र अपना लेता था, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना है। सिल्लापादिकरम, सिल्लापादिकरम जो है साहित्य है, तमिल साहित्य। इससे पता लगता है कि अलग-अलग पेशों के लोग अलग-अलग गलियों में भी रहते थे, यानी अलग-अलग गलियां थी। जैसे मान लो एक गली है जिसमें कुम्हार रहते हैं, सारे मिट्टी के बर्तन बना रहे हैं। दूसरी गल, गली है वहाँ पे सारे सुनार रहते हैं, सोने से रिलेटेड काम चल रहा है। तीसरी गली में कोई तीसरे तरह के व्यक्ति रहते, इस तरीके से गलियों में रहते थे। और ये जब एक ही जगह पे एक जैसा रहते थे तो काम सीखते थे, करते थे, तो अपने काम को सीखते सीखते देखते देखते उनकी प्रैक्टिस होती गई। इस तरीके से वो क्या हो गए, अपने काम में मतलब तरक्की तो उनकी हुई, लेकिन उसमें महारत भी हासिल हो गई, यानी कि एक्सपर्ट भी होते गए, अपने काम को बहुत अच्छे से सीख गए, उसमें एक्सपर्ट हो गए। सिलापादिकरम जो है, ये जो तमिल साहित्य है, इसमें नौकाओं यानी नावों के बारे में भी उल्लेख मिला है। जैसे कि कुछ ऐसी नावों के बारे में पता लगता है जिसका अग्रभाग यानी जो आगे का भाग था वो घोड़े, हाथी और शेर के आकार वाली आकृति में से था। तो आप समझ सकते हो कि मतलब कितना मतलब अच्छा वहाँ पे कार्य होता होगा। नौकाओं के जरिए व्यापार भी किया जाता था, समुद्र मार्ग से, ठीक है, जल मार्ग से एक जगह से दूसरी जगह जाकर व्यापार किया जाता था। उस समय में चित्रकला भी थी। संगम युग के जो साहित्य मिले उसमें चित्रकला का भी वर्णन मिलता है, ठीक है। आप मदुरै के बारे में जानते हो, मदुरै में मदुरै बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो वो आज के समय में मंदिरों के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। साउथ के अगर आप मंदिर देखोगे, साउथ जो है बहुत ज़्यादा मंदिरों से भरा हुआ है, वहाँ बहुत मंदिर होते हैं। तो साउथ में जो मंदिर है, मदुरै में बहुत ज़्यादा मंदिर है। तो मदुरै में चित्रांकन के के एक संग्रहालय की भी चर्चा मिलती है। चित्रों की बिक्री का भी उल्लेख है कि चित्र जो होते थे, पेंटिंग जो होती थी वो बेची भी जाती थी, ठीक है। घरों की दीवारों में, घरों की छत में, घर वस्त्र में, पर्दे में कई जगह पे चित्र मिलते थे। बुनाई बुनाई कला भी बहुत ज़्यादा मशहूर थी वहाँ पे, ठीक है। संगम साहित्य में बुने हुए पुष्प यानी फूल, जैसे आप देखते हो ना कढ़ाई करके फूल वगैरह बुन देते हैं, बना देते हैं, तो बुने हुए पुष्प के अभिकल्प की चर्चा है कि मतलब उसमें पता लगता है कि भाई कई जगह पे फूल की आकृति की बुनाई की गई है। कपड़े की बात करें तो कपड़े सिर्फ कपास या रेशम या ऊन से नहीं बल्कि चूहे के बाल से भी बुने जाते थे। अब आप सोचोगे चूहे के बाल से कैसे कप, कपड़े बुने जाते हैं, तो भाई बुने जाते होंगे उस समय में। सूत रंगने का भी रिवाज था, रंगाई का। भारतीय रेशम जो था उसकी मांग बहुत थी। रोमन सौदागर जो थे वो भी काफ़ी मतलब इस चीज़ को डिमांड करते थे। चर्मकार, कुंभकार और अन्य कार, कारीगर जो थे, इन्होंने औद्योगिक विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। तो इस तरीके से आप यहाँ पे क्या बता सकते हो, इसके आप उद्योग वाले पॉइंट बता सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे सारी मेन मेन जो पॉइंट है वो लिए हैं। अगर आप बुक में पढ़ते हो तो आपको इसके अलावा भी कई सारे पॉइंट मिलेंगे, पर आप इतना भी अगर याद कर लेते हो, समझ लेते हो, तो ये आपके लिए इनफ हो जाता है। व्यापार की बात करते हैं, चलिए व्यापार भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखो जो तमिल लोग थे, जो संगम युग के जो लोग थे, उनका व्यापार जो था विदेश व्यापार भी था, ठीक है। इनका व्यापार मिस्र से, चीन से, दक्षिण पूर्वी एशिया से और श्रीलंका के साथ भी इनका व्यापारिक संबंध था, उनका व्यापार होता था। सिल्लापदिकरम, मणिमेकलाई, पत्तेन पलाई जैसे साहित्य जो हैं, इससे व्यापार की जानकारी मिलती है। और हो सकता है यहाँ पे थोड़ी बहुत टाइपिंग की मिस्टेक हो, क्योंकि ये नाम थोड़े से अटपटे हैं, टाइप करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी, ठीक है। बाकी आप बुक में देख सकते हैं। तो ये जो साहित्य था इनका, इससे हमें बहुत ज़्यादा जानकारी मिलती है। इस अवधि में भारत रोमन व्यापार अपने उत्कर्ष पे था, यानी भारत और रोम का जो व्यापार था, रोमन साम्राज्य का, बहुत ज़्यादा मतलब अपने उत्कर्ष में रहा होगा रोमन व्यापार। इसके बाद बात करते हैं प्लिनी, टॉलेमी, स्ट्रोबो, पेट्रोनियस, ये जो हैं ये सारे के सारे विदेशी यात्री हैं। इन यात्रियों के वृत्तांत में उस अवधि यानी उस समय के पत्तन के बारे में, उस समय के व्यापार की सामग्री के बारे में बहुत ज़्यादा जिक्र मिलता है कि उस समय में पत्तन क्या थे, व्यापार किस प्रकार से होता था, इन्होंने अपने वृत्तांत में लिखा हुआ है। अनेक स्थलों पर पुरातात्विक खुदाई हुई और खोज हुई। खुदाई और खोज में ऐसे सबूत मिले जिससे ये पता लगता है कि तमिल क्षेत्र जो थे उनका अन्य देशों के साथ व्यापारिक संबंध था और वो व्यापार करते थे। यहाँ तक कि देखो जानवरों का, जिंदा जानवरों का भी व्यापार होता था। बाघ, तेंदुआ, बंदर, मोर, ये जिंदा जानवर रोम भेजे जाते थे, यानी यहाँ से इनको निर्यात कर दिया जाता था। हाथी दांत का भी व्यापार होता था, खरीदे बेचे जाते थे। मसाले, नारियल, केला, गुड़, चंदन, सूती वस्त्र, इनको बेचा जाता था, निर्यात किया जाता था, ठीक है। अब रोम से हम लोग, अब हम अपना तो बेच रहे हैं उनको, पर हम उनसे भी तो कुछ ना कुछ खरीदते होंगे, ये तो निर्यात हो गया। चलो हम उनसे क्या आयात करते थे ये भी समझिए। रोम से आयात की जाने वाल-, वाली वस्तु जो है उसमें हम सि-, अ, सिक्के, शीशा, टिन, मूंगा, ये सारी चीज़ें हम उनसे आयात करते थे, खरीदते थे। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि व्यापार जो था, ठीक है, बाहर भी होता था। व्यापार में देखो दो सिस्टम था, एक तो एक्सचेंज सिस्टम था, यानी कि ये जो विनिमय, वस्तु विनिमय प्रणाली होती है जिसमें अदला बदली वाली व्यवस्था थी, और दूसरा सिक्के का भी प्रयोग होता था। और ये जो विनिमय सिस्टम है ये बहुत पुराना है, प्राचीन है। आप देखते हो कि जब पैसा या मुद्रा नहीं होती थी तो उस समय में लोग क्या करते थे, लोग वस्तुओं का विनिमय करते थे। एग्जाम्पल के लिए मान लो आपको साबुन खरीदनी है, दुकान पे जाओगे आप साबुन लेने, पैसा नहीं चलता है वहाँ पे, तो आप क्या करोगे, अपने आप अपने साथ कोई दूसरा सामान ले जाओगे। जैसे मान लो आप अनाज ले जाते हो, आप गेहूँ ले जाते हो, गेहूँ ले जाके उसको दे दोगे, वो उसके बदले में आपको साबुन दे देगा। तो इस तरीके से वस्तुओं की अदला बदली से व्यापार होता था। लेकिन जब बाद में सिक्के और मुद्रा आई तो व्यापार और ज़्यादा आसान हो गया। तो दोनों का प्रयोग यहाँ पे होता था, एक्सचेंज सिस्टम भी था और सिक्कों का भी प्रयोग होता था, ऐसे प्रमाण मिले हैं। तो ये हो गया हमारा आज का Part 2. Part 2 में मैंने आपको व्यापार के बारे में बताया, उद्योग के बारे में बताया, वहाँ पे कृषि, वहाँ की राज व्यवस्था, वहाँ की सैन्य व्यवस्था के बारे में बताया। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। मैं आपको पार्ट में इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन इस चैप्टर से ऐसे आते हैं। ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि संगम युग की विशेषता बताओ, और उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि उसकी व्यापारिक संबंधों के बारे में बताओ, या फिर वहाँ पे राज व्यवस्था के बारे में बताओ, वहाँ पे कृषि उद्योग के बारे में बताओ। इस तरीके से सेपरेट क्वेश्चन पूछा जाता है। अब अगला जो हमारा पार्ट थ्री होगा उसमें हम आपको बताएंगे कि वहाँ पे सामाजिक व्यवस्था क्या थी और वहाँ पे धार्मिक व्यवस्था क्या थी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करें भाई, हम आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। आप लाइक करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और हम आपके लिए मैक्सिमम से मैक्सिमम कोर्स बनाने का पूरा प्रयास करेंगे। तो वीडियो को लाइक करके कमेंट करके जरूर बताएं। और अगला जो वीडियो मैं लेके आऊँगा उसमें आपको सामाजिक व्यवस्था और धार्मिक व्यवस्था, यानी मैं कल एक वीडियो लेके आऊँगा उसमें आपको सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था दोनों ही बता दूंगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching सभी को। जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे न्यू चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।